और हाइगन ने ऐसे ही प्रकाश से जुड़ी एक और घटना की व्याख्या की, जिसे हम व्यतिकरण के नाम से जानते हैं। व्यतिकरण की घटना को समझने के लिए सबसे पहले हमें अध्यारोपण के सिद्धांत को समझना होगा। अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार किसी बिंदु पर कण का विस्थापन उस बिंदु पर सभी तरंग द्वारा आरोपित किए गए विस्थापन का सदिश योग होता है। हम जानते हैं विस्थापन एक सदिश राशि है और मान लीजिए यहाँ पर एक बिंदु है जहाँ पर एक कण मौजूद है और यहाँ पर तरंगें पहुँच रही हैं, जिनका विस्थापन इस बिंदु पर क्रमशः y1, y2, y3 and so on है। मान लीजिए यहाँ पर n तरंगें पहुँच रही हैं, तो यहाँ पर इस, इस बिंदु पर कण का विस्थापन समीकरण से दिया जाएगा y बराबर y1 plus y2 plus y3 and so on. हम yn को जोड़ देंगे, जहाँ हम सारे विस्थापन को सदिश रूपों में ही जोड़ेंगे, यानी कि विस्थापन एक दिशा में हुआ, यानी कि कंपन एक दिशा में हुआ तो वो जोड़ा जाएगा, कंपन विपरीत दिशा में होगा तो उनका अंतर लिया जाएगा, यानी कि माइनस साइन के साथ जोड़ा जाएगा। यांत्रिक तरंगें दो प्रकार की होती है, एक अनुप्रस्थ और दूसरा अनुदैर्ध्य। जो अनुप्रस्थ तरंग होती है वो इस प्रकार श्रृंग और गर्त के रूप में आगे बढ़ती है। जो आयाम धनात्मक होता है या बोल सकते हैं अधिकतम आयाम को हम श्रृंग लेते हैं और न्यूनतम आयाम को हम गर्त लेते हैं। इसी प्रकार अनुदैर्ध्य तरंग संपीड़न और विरलन के रूप में आगे बढ़ती है। जब दो तरंगे, चाहे वो दो अनुप्रस्थ तरंगे हो चाहे दोनों अनुदैर्ध्य तरंगे, आपस में मिलती हैं किसी बिंदु पर, तो वहाँ पर यदि श्रृंग पर श्रृंग मिले, गर्त पर गर्त मिले, या फिर यूँ कहे संपीड़न पे संपीड़न मिले और विरलन पे विरलन मिले, उस कंडीशन में परिणामी विस्थापन जो होगा वो y बराबर y1 प्लस y2 होगा, यानी कि दोनों का योग होगा, क्योंकि सेम डायरेक्शन के अगर विस्थापन को जोड़ा जाए तो वो धनात्मक रूप से जुड़ जाएंगे, तो उनका बीजगणितीय योग होगा। लेकिन यदि श्रृंग के साथ गर्त मिले और संपीड़न के साथ विरलन, उस कंडीशन में ये विस्थापन की दिशा विपरीत है, इसलिए यहाँ पर जो परिणामी विस्थापन होगा किसी बिंदु पर वो y बराबर y1 माइनस वाई टू के रूप में दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दोनों विस्थापन की दिशाएं अलग-अलग हैं। ये जो अध्यारोपण का सिद्धांत है वो दोनों प्रकार के तरंगों पर लागू होता है, चाहे तरंगें अनुप्रस्थ हो चाहे अनुदैर्ध्य हो।
ये अध्यारोपण का सिद्धांत विद्युत चुंबकीय तरंगों पर भी लागू होता है, पर जिस तरंग का आयाम बहुत बड़ा हो, जैसे कि भूकंप या विस्फोट से उत्पन्न होने वाली तरंगें, जिन्हें हम शॉक वेव के नाम से भी जानते हैं, इन पर अध्यारोपण का सिद्धांत लागू नहीं होता है। अब इस सिद्धांत को जानने के बाद हम व्यतिकरण की घटना को समझने की कोशिश करते हैं। जब दो तरंगे जिनके आयाम लगभग सेम हो लेकिन आवृत्ति बिल्कुल समान हो, यदि वो एक ही दिशा में गमन करते हैं और एक दूसरे से मिलते हैं, यानी कि अध्यारोपित करते हैं, तो उस समय जो परिणामी तरंग है उनके आयाम में परिवर्तन हो जाता है और उनकी तीव्रता में भी परिवर्तन हो जाता है, यानी कि भिन्न-भिन्न बिंदुओं पर आयाम और तीव्रता अलग-अलग हो जाती है और इसी घटना को हम प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। ये जो प्रकाश की तीव्रता में असमान वितरण हो रहा है, क्या वो प्रकाश ऊर्जा का विनाश होता है? एक्चुअली वहाँ पे प्रकाश ऊर्जा का विनाश नहीं होता। हम जानते हैं कि प्रकाश एक ऊर्जा है और ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुसार ना तो ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट की जा सकती है, बल्कि उनका कुल मान नियत रहता है। इसलिए जब व्यतिकरण की घटना होती है तो जहाँ पर अधिकतम तीव्रता मिलती है वो कुल तीव्रता यानी कि सभी तीव्रताओं के योगफल से अधिक होती है। यदि दो तरंगे अलग-अलग तीव्रता की चल रही हों और वो अध्यारोपित होंगी, अध्यारोपण के पश्चात वो दोनों का योग हमको अधिकतम तीव्रता प्राप्त होना चाहिए था, लेकिन अधिकतम तीव्रता इस योग से भी अधिक होती है। और वैसी न्यूनतम तीव्रता की बात करें तो वो दो तरंग के तीव्रता का से भी कम होती है, यानी कि जो कमी न्यूनतम तीव्रता में आ रही है वो कमी कहाँ प्रकट होती है?
अंतर।
अधिकतम तीव्रता में। यानी कि यहाँ विनाश नहीं हो रहा है ऊर्जा का, एक जगह से कमी हो रही है और दूसरे जगह वो उत्पन्न हो रही है। यानी कि व्यतिकरण की घटना पूर्ण रूप से ऊर्जा संरक्षण के नियम का पालन करती है। और सबसे पहले थॉमस यंग ने इस व्यतिकरण की घटना का प्रायोगिक प्रदर्शन किया। और इस तरह हम देखें तो व्यतिकरण दो प्रकार का होता है। पहला तो संपोषी। संपोषी व्यतिकरण में व्यतिकरण के पश्चात यानी कि दो तरंगों के अध्यारोपण के बाद जो परिणामी तीव्रता है और आयाम है उनमें वृद्धि हो जाती है। और ये कब संभव हो पाता है? जब दो तरंगे आपस में अध्यारोपित हों और उनके श्रृंग से श्रृंग मिले और गर्त से गर्त मिले।
जब श्रृंग से श्रृंग और गर्त से गर्त मिलता है तो अध्यारोपण के सिद्धांत के अनुसार इनको हम डायरेक्ट जोड़ देते हैं, यानी इनका सदिश योग होता है। तो इस तरीके से यदि दो तरंगे चल रही होंगी जिनके श्रृंग और श्रृंग, गर्त और गर्त आपस में मिल रहे हैं, तो जो परिणामी आयाम होगा ये दोनों का योग होगा। और इस तरह हम देख सकते हैं जो परिणामी तरंग है उसके आयाम में वृद्धि हो रही है और आयाम में वृद्धि है मतलब उसकी तीव्रता भी बढ़ जा रही है। और इस प्रकार के व्यतिकरण को हम कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के नाम से भी जानते हैं। लेकिन जब कंडीशन ऐसा हो कि दो तरंगे चल रही हों और एक का श्रृंग दूसरे के गर्त पर मिले, इस तरह से एक तरंग चल रही है उसका दूसरा तरंग का श्रृंग उसके गर्त पर मिल रहा है, तो इस कंडीशन में हम देख सकते हैं एक का विस्थापन ऊपर की ओर है वाई वन मानो, और नीचे हम ले रहे हैं दूसरा तरंग वाई टू, इसका विस्थापन नीचे की ओर है। तो जब इसका हम योग करेंगे सदिश योग, तो विपरीत दिशा होने के कारण माइनस साइन लिया जाएगा और यहाँ पर विनाशी व्यतिकरण y बराबर y one minus Y two से दिया जाएगा। और इस कंडीशन में जब व्यतिकरण होता है तो जो परिणामी, अ, तरंग होती है उसकी तीव्रता और आयाम दोनों कम हो जाते हैं। इस व्यतिकरण के सिद्धांत से हमें ऐसा लग रहा है सुनकर कि किस तरीके से आयाम तीव्रता में वृद्धि होगी, कमी होगी। तो इसको हम गणितीय रूप से कैलकुलेट करते हैं कि आयाम में क्या परिवर्तन होता है, किस स्थिति में होता है, वैसे ही तीव्रता में कब और किस स्थिति में परिवर्तन होता है, इसकी हम गणितीय विवेचना करते हैं। मान लीजिए हम दो तरंग लेते हैं। पहले तरंग को हम दर्शा रहे हैं y1 बराबर a sine omega T, क्योंकि किसी भी तरंग का समीकरण ऐसे ही दिया जाता है, विस्थापन बराबर उसका आयाम और एक साइन का समय का फंक्शन होता है। तो यहाँ पर हम उसी प्रकार से पहले तरंग का समीकरण दिए हैं। दूसरा तरंग हमने लिया है y2 बराबर b sine omega t plus phi. यहाँ पर a और b ये दोनों तरंगों के आयाम हैं। आयाम लगभग समान होने चाहिए। दो तरंग जो अध्यारोपित हो रही हैं उनके आयाम बिल्कुल सेम भी हो सकते हैं, सेम ना भी हो तो भी उनके बीच में अध्यारोपण होता है, व्यतिकरण होता है। लेकिन कंडीशन क्या है व्यतिकरण की, कि दोनों की आवृत्ति एक होनी चाहिए, इसलिए हमने दोनों की आवृत्ति एक ली है। ओमेगा यहाँ पर कोणीय आवृत्ति है दोनों तरंगों की, और ये जो फाई हमने लिया है वो दोनों तरंगों के बीच कला अंतर है।
अब ये दो तरंगे जिनकी आयाम लगभग सेम है और आवृत्ति बिल्कुल सेम है, एक ही दिशा में गमन कर रहे हैं और अध्यारोपित हो रहे हैं, तो इनके बीच में होगा व्यतिकरण। अध्यारोपण के सिद्धांत से y बराबर होगा y1 plus y to. अब इन दोनों समीकरण a और b को हम जोड़ देते हैं तो मिलेगा y बराबर a sine omega t plus b sine omega t plus phi. यहाँ पर sine omega t plus phi को हम कंपेयर करेंगे formula sine A plus B से। साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A cos B plus cos A sine B. अब यहीं पर ये फॉर्मूला रख देते हैं हम, तो y बराबर होगा a sine omega t plus ये b आयाम को हम अलग ले लेते हैं और यहाँ फॉर्मूला लगाएंगे तो ये जगह sine omega t cos phi plus cos omega t sine phi. अब ये b को हम नेक्स्ट टर्म में दोनों पदों से इंटू कर देंगे तो मिलेगा y बराबर a sine omega t plus b sine omega t cos phi plus b cos omega t sine phi. अब यहाँ पर दो पद साइन ओमेगा टी वाले हैं, इनको हम कॉमन ले लेते हैं तो हमें मिलेगा y बराबर साइन ओमेगा टी कॉमन लेने पर a plus b cos phi sine omega t plus b sine phi cos omega t, और इसे दे देते हैं समीकरण तीन। मतलब दो तरंगों के अध्यारोपण के पश्चात फाइनली हमें जो तरंग था उसका समीकरण ये प्राप्त हुआ, जिसे हम समीकरण तीन से दर्शा रहे हैं। पर ये जो समीकरण हमको तीन में मिल रहा है ये तरंग का समीकरण के रूप में देखने में नहीं लग रहा है, क्योंकि हम जानते हैं तरंग के समीकरण में विस्थापन बराबर एक आयाम होना चाहिए, आवृत्ति और समय का फंक्शन होना चाहिए, पर यहाँ पर ऐसा हमको नहीं दिख रहा है, ये थोड़ा जनरल समीकरण से अलग नज़र आ रहा है। इसको जस्ट जनरल समीकरण में कन्वर्ट करने के लिए कुछ यहाँ पर चेंजेस करेंगे हम। यदि हम a plus b cos phi बराबर आर कॉस थीटा लेते हैं और b sin phi बराबर आर साइन थीटा लेते हैं, जहाँ पर आर और थीटा नियतांक हैं, और इसे हम दे देते हैं समीकरण चार और पाँच। अब ये मान इस समीकरण तीन में रखने पर हमें क्या मिलेगा, y बराबर r cos theta sine omega t plus r sine theta cos omega t. अब दोनों पदों से आर कॉमन लेते हैं तो y बराबर r sine omega t cos theta plus cos omega t sine theta, और यदि इसे हम देखें तो ये वही साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला है। तो यहाँ पे फॉर्मूला के अनुसार y बराबर होगा r sine omega t plus theta. ये है फाइनल परिणामी तरंग का समीकरण, और इस परिणामी तरंग का आयाम r होगा। और ये आयाम कितना होगा इसको कैलकुलेट करने के लिए हम समीकरण चार और पाँच का वर्ग करके जोड़ देते हैं।
जोड़ेंगे तो जो परिणामी तरंग का आयाम है वो बाकी दोनों टर्म्स के आयाम के रूप में हमको प्राप्त होना चाहिए। यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से जोड़ेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड से जोड़ेंगे, तो हमें मिलेगा r square cos square theta plus r square sine square theta बराबर ब्रैकेट के अंदर a plus b cos phi का whole square plus b square sine square phi. अब ये वाले टर्म में हम फॉर्मूला लगाएंगे a plus b whole square, और a plus b whole square होता है a square plus two a b plus b square. तो यहाँ पर हमको समीकरण मिलेगा r square cos square theta plus r square sine square theta equal to a square plus two a b cos phi plus b square cos square phi plus b square sine square phi. अब यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में दोनों पदों से आर स्क्वायर कॉमन लेने पर हमें मिलेगा आर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर cos square theta plus sine square theta, और राइट हैंड साइड में हम बी स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो हमें फाइनली क्या मिलेगा, a square plus two a b cos phi plus b square cos square phi plus sine square phi. हम एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जानते हैं जिसके अनुसार sine square theta plus cos square theta बराबर होता है वन। तो यहाँ पर भी हम वही मान रखेंगे। यहाँ पर cos square theta plus sine square theta का मान वन रखने पर लेफ्ट हैंड साइड में केवल मिलेगा r square equal to a square plus two a b cos phi plus b square, और इधर भी ब्रैकेट के अंदर cos square phi plus sine square phi बराबर हो जाएगा वन। तो फाइनली are square बराबर होगा a square plus b square plus two a b cos phi. इसको हम दे देते हैं समीकरण सेवन, और यहाँ से आर बराबर होगा root under a square plus b square plus two a b cos phi. इसे हम दे देते हैं समीकरण एट, और ये समीकरण होगा परिणामी तरंग के आयाम का। अब परिणामी तरंग की तीव्रता क्या होगी? हम जानते हैं किसी भी तरंग की तीव्रता उसके आयाम के वर्ग के समानुपाती होती है। तो परिणामी तरंग की तीव्रता यदि आई है तो आई समानुपाती होगी आर स्क्वायर के। समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो आई बराबर होगा के आर स्क्वायर, और आई बराबर होगा के आर स्क्वायर का मान समीकरण सात से रखने पर a square plus b square plus two a b cos phi. इस के को अंदर इंटू करेंगे, मल्टीप्लाई करने पर हमें मिलेगा आई बराबर k a square plus k b square plus K two A B cos phi. A पहले तरंग का आयाम था और बी दूसरे तरंग का आयाम। तो पहले तरंग की तीव्रता यदि I1 होगी तो I1 बराबर के ए स्क्वायर होगा और I2 बराबर के बी स्क्वायर। अब इन दोनों समीकरणों को गुणा करें, यानी कि I1 I2 को गुणा करें तो हमें क्या मिलेगा? K A square K B square बराबर I1 I2 और यहाँ से K square A square B square बराबर होगा I one I to और यहाँ से के ए बी का मान मिलेगा root under I one I two. अब ये तीनों मान को हम इस समीकरण 9 में रख देते हैं। हमें मिलेगा I बराबर I one plus I two plus यहाँ पर के ए बी का मान हो जाएगा root under I one I two, तो टू लिखेंगे root under I one I two cos phi. इस प्रकार यदि हम आयाम और तीव्रता के समीकरण को देखें तो इन दोनों से ये स्पष्ट होता है कि आयाम और तीव्रता दोनों ही निर्भर करते हैं इन दोनों तरंगों के बीच कला अंतर यानी कि फाई पर, क्योंकि दोनों ही समीकरण में फाई आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पर व्यतिकरण संपोषी होगा या विनाशी होगा, यानी कि आयाम और तीव्रता बढ़ेंगे या घटेंगे, वो डिपेंड करता है कला अंतर पर। इस तरह दो प्रकार के व्यतिकरण संपोषी और विनाशी अलग-अलग कला अंतर पर होते हैं। किस स्थिति पर संपोषी होगा और किस स्थिति पे विनाशी होगा, इसको हम कंपेयर करके पढ़ते जाते हैं। संपोषी व्यतिकरण में आयाम और तीव्रता दोनों का मान बढ़ जाता है और ये कब संभव है? जब कॉस फाई का मान अधिक हो। हम जानते हैं कॉस फंक्शन में अधिकतम मान धनात्मक एक होता है और न्यूनतम मान ऋणात्मक एक होता है, तो यहाँ पर कॉस फाई का मान प्लस वन होना चाहिए। और कॉस फाई का मान प्लस वन कब होता है? जब फाई बराबर ज़ीरो हो, टू पाई हो, फोर पाई हो, सिक्स पाई हो एंड सो ऑन। यानी कि जब फाई का मान शून्य हो या पाई का समगुणज हो, तब कॉस फाई का मान अधिकतम यानी कि प्लस वन होगा, यानी कि फाई बराबर होगा टू एन पाई, जहां पर एन का मान zero, one, two, three and so on इस प्रकार आगे चलेगा। इस प्रकार हम यूँ कह सकते हैं संपोषी व्यतिकरण के लिए दोनों तरंगों के बीच में कला अंतर शून्य होना चाहिए।
मतलब दोनों तरंगे समान कला में गमन करनी चाहिए या फिर दोनों तरंगों के बीच में कला अंतर पाई का समगुणक होना चाहिए। विनाशी व्यतिकरण में क्या होता है? यहाँ पर आयाम और तीव्रता दोनों ही घट जाते हैं। आयाम और तीव्रता कब कम होंगे? जब कॉस फाई का मान सबसे न्यूनतम होगा। कॉस फाई का न्यूनतम मान माइनस वन होता है और ये माइनस वन किस स्थिति में संभव है? जब फाई का मान या तो पाई हो या थ्री पाई हो या फाइव पाई हो एंड सो ऑन। ये हम यूँ कह सकते हैं फाई बराबर two n minus one pi हो, जहाँ पर एन बराबर वन टू थ्री इस प्रकार आगे बढ़ेंगे। और हम यूँ कह सकते हैं विनाशी व्यतिकरण के लिए दोनों तरंगों के बीच में कला अंतर पाई का विषम गुणक होना चाहिए। अब इन दोनों तरंगों के बीच में पथ अंतर कितना होना चाहिए? क्योंकि हम जानते हैं कला अंतर जुड़ा हुआ है पथांतर से और फॉर्मूले के अनुसार पथ अंतर बराबर होता है lambda upon two pi into कला अंतर। अब इसी मान को हम यहाँ रखते हैं और संपोषी के लिए कंडीशन निकालते हैं और विनाशी के लिए। संपोषी व्यतिकरण में हमने देखा था कि फाई का मान टू एन पाई होता है, तो पथ अंतर बराबर lambda upon two pi two n pi. यहाँ से पाई और पाई कैंसिल कर देंगे तो डेल्टा बराबर होगा two n lambda by two, जहाँ पर एन का मान ज़ीरो वन टू थ्री इस प्रकार आगे बढ़ रहा है। या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर या तो शून्य होना चाहिए या लैम्डा बाई टू का समगुणक होना चाहिए। और विनाशी व्यतिकरण के लिए फॉर्मूला वही है, डेल्टा बराबर लैम्डा बाई टू फाई, या फाई का मान हमने लिया था। जब विनाशी व्यतिकरण था तो कला अंतर two n minus one pi है, यहाँ से पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा तो डेल्टा बराबर two n minus one lambda by two, यानी कि विनाशी व्यतिकरण के लिए पथ अंतर लैम्डा बाई टू का विषम गुणक होना चाहिए। अब हम देखते हैं दोनों ही प्रकार के व्यतिकरण में आयाम कितना होगा। संपोषी व्यतिकरण के लिए यदि हम आयाम का सूत्र देखें तो r बराबर है root under A square plus B square plus two A B cos phi. और आयाम अधिकतम कब होगा? जब कॉस फाई अधिकतम होगा, यानी कि ये एक के बराबर होगा, तो r बराबर होगा root under A square plus B square plus two A B, और ये फॉर्मूला है A plus B whole square का। तो हम देखेंगे r बराबर root under A plus B whole square और यहाँ से r बराबर a plus B, यानी कि परिणामी आयाम की तीव्रता दोनों ही तरंग के आयाम का योगफल होगी। यदि दोनों तरंग के आयाम समान हो, यानी कि a बराबर b हो, उस कंडीशन में r बराबर टू ए प्राप्त होगा। मतलब जो परिणामी तरंग का आयाम होगा वो एक तरंग के आयाम का दुगना होगा।
विनाशी व्यतिकरण में r बराबर a square plus b square plus two a b cos phi है और आयाम न्यूनतम हो, इसके लिए cos phi का मान न्यूनतम होना चाहिए, यानी कि cos phi बराबर माइनस वन। माइनस वन रखने पर हमें मिलेगा r बराबर root under a square plus b square minus two a b और r बराबर root under a minus b का होल स्क्वायर, क्योंकि ये formula a square plus b square minus two a b बराबर होता है a minus b whole square, और यहाँ से r बराबर होगा a minus B, यानी कि ये दोनों ही तरंगों के आयाम का डिफरेंस होगा। और यदि दोनों ही तरंग के आयाम बराबर हुए उस कंडीशन में r बराबर a minus ए और r बराबर शून्य, मतलब परिणामी आयाम की तीव्रता शून्य ही हो जाएगी यदि दोनों तरंगों के आयाम एक हो और उनके बीच में विनाशी व्यतिकरण हो। अब तीव्रता पे क्या फ़र्क पड़ता है? तीव्रता का फॉर्मूला है I बराबर I one plus I two plus two root I one I two cos phi. संपोषी व्यतिकरण के लिए cos phi का मान अधिकतम होना चाहिए, यानी कि वन। उस कंडीशन में I maximum यानी कि अधिकतम तीव्रता बराबर होगा I one plus I two plus two root I one I two, यानी कि जो संपोषी व्यतिकरण में परिणामी तीव्रता होती है वो दोनों ही तीव्रता के योग से भी अधिक होती है, क्योंकि यहाँ पर हम एक टर्म जोड़ रहे हैं two root I one I two, यानी कि इन दोनों के योगफल से अधिकतम तीव्रता अधिक होगी। यदि दोनों ही तरंगों की तीव्रता समान हुई, यानी कि I one बराबर आई टू, उस कंडीशन में I maximum बराबर होगा I one plus I one plus two I one, यानी कि फोर I one. और हम यूँ कह सकते हैं कि परिणामी तरंग की तीव्रता किसी भी एक तरंग की तीव्रता की चार गुना होगी। पर विनाशी व्यतिकरण में cos phi का मान न्यूनतम होना है, यानी कि cos phi का मान माइनस वन होना है, तो ये समीकरण बन जाएगा I बराबर I one plus I two minus two root I one I two. तो I minimum जो न्यूनतम तीव्रता होगी ये दोनों ही तीव्रता के योग से कम होगी, क्योंकि यहाँ पर हम एक टर्म है जिसको माइनस कर रहे हैं तो उसका मान कम हो जाएगा। यदि दोनों तरंगों की तीव्रता समान हुई, यानी कि I one बराबर आई टू हुए, उस कंडीशन में मिनिमम तीव्रता I one plus I one minus two I one, यानी कि आई मिनिमम बराबर हो जाएगा शून्य। तो विनाशी व्यतिकरण में तीव्रता शून्य होती है।
और इस प्रकार यदि व्यतिकरण को हम देखें तो जहाँ पर अधिकतम मान मिलना चाहिए वो बहुत अधिक तीव्र होता है और जहाँ न्यूनतम मान मिलना चाहिए वो कम्प्लीटली डार्क होता है यदि दोनों ही तरंगों की तीव्रता समान हो।
अब हम संपोषी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण में अंतर देखते हैं। संपोषी व्यतिकरण, विनाशी व्यतिकरण। इसमें प्रकाश की तीव्रता अधिकतम होती है, इसमें प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम होती है। इसमें व्यतिकरण करने वाली तरंगों का कला अंतर शून्य अथवा पाई का समगुणक होता है, अर्थात फाई बराबर टू एन पाई, जहां एन बराबर जीरो, वन, टू, थ्री इस प्रकार होता है। इसमें व्यतिकरण करने वाली तरंगों का कला अंतर पाई का विषम गुणक होता है, अर्थात फाई बराबर टू एन माइनस वन पाई, जहां एन का मान एक, दो, तीन इस प्रकार आगे रखा जाता है। इसमें व्यतिकरण करने वाली तरंगों का पथांतर शून्य अथवा लैम्डा बाई टू का समगुणक होता है, अर्थात डेल्टा बराबर to N lambda by two, जहां एन का मान zero, one, two, three and so on आगे रखा जाता है। इसमें व्यतिकरण करने वाली तरंगों का पथांतर लैम्डा बाई टू का विषम गुणक होता है, अर्थात डेल्टा बराबर two n minus one lambda by two, जहां एन बराबर one, two, three and so on रखा जाता है।